गुरु लोग ये स्टोरी देखने के बाद आप लोग किसी भी बीच के किनारे जाने से काफी ज्यादा डरोगे कि कहीं हमारी हालत इस आदमी जैसी ना हो जाए। तो अगर आप ऐसी सिचुएशन में कभी फंस जाओ तो ये स्टोरी को याद कर लेना, और ये भी हो सकता है कि ये स्टोरी आपको जिंदा रहने में काफी ज्यादा हेल्प करे। तो चलिए जानते हैं आखिर ये स्टोरी क्या है। स्टोरी के स्टार्टिंग में हमें एक बीच पर काफी ज्यादा लोग पार्टी करते हुए दिखाए जाते हैं और वो सारे लोगों का एक सर्फिंग ग्रुप था जो कि बड़े बड़े लहरों पर सर्फ करते थे। यहाँ पर हमारा मेन कैरेक्टर जिसका नाम एल्वारो होता है, वो अपने माँ बाप से काफी ज्यादा नाराज होकर एक ट्रिप पर निकला था और उसे लग रहा था कि ये सब करने से सब कुछ ठीक हो जाएगा, लेकिन उसको क्या पता था कि उसके साथ और भी बुरा होने वाला है। अल्वारो की एक गर्लफ्रेंड थी जिसका नाम लिया था और वो भी उस पार्टी में आई हुई थी। लिया ने कुछ महीनों पहले अल्वारो से ब्रेकअप कर लिया था और जब अल्वारो लिया को एक लड़के के साथ देखता है तब उसका दिमाग सटक जाता है कि आखिर लिया के पास दूसरा लड़का कैसे आ सकता है। इस मोमेंट पे जेलस तो कोई भी होगा, वो जाकर उस लड़के से झगड़ा करने लगता है कि आखिर वो लिया के साथ कर क्या रहा था। यहाँ पर लिया ने अल्वारो से बहुत पहले ब्रेकअप कर लिया था, फिर भी अल्वारो ये सब कर रहा था। पता नहीं उसके दिमाग में क्या चल रहा था, शायद मैं भी उसके जगह पर होता तो जेलसी के मारे यही करता। अल्वारो को सब लोग छुड़ा कर अलग कर देते हैं और लिया उसके ऊपर काफी ज्यादा गुस्सा होती है। यहाँ पर हमें पता चलता है कि अल्वारो कोई भी जॉब नहीं करता था, उसे जॉब करना बिल्कुल अच्छा ही नहीं लगता था। उसे तो सिर्फ बड़े बड़े लहरों पर सर्फिंग करना अच्छा लगता था और वो पूरी लाइफ ये करने के लिए तैयार था, लेकिन उसके माँ बाप ये नहीं चाहते थे, इसलिए अल्वारो उन्हें छोड़कर घर से भाग गया था अपना ड्रीम पूरा करने के लिए। वो अपने एक दोस्त से कुछ बातें करता है और अपनी एक गाड़ी लेकर वहाँ से चला जाता है। यहाँ सुबह हो जाती है और अल्वारो अपने कार में उठता है। उसे तो जैसे कुछ फिक्र ही नहीं। उसके घर वाले उसे काफी ज्यादा फोन करते रहते हैं, पर उसे रात भर लिया की ही याद आती रहती है और वो सुबह उठते भी लिया के बारे में ही सोचता रहता है कि काश लिया उसके साथ आज भी होती, पर इसका कुछ फायदा नहीं था। लिया मूव ऑन कर चुकी थी। यहाँ पर अल्वारो अपना बैकपैक और सर्फिंग बोर्ड लेकर आगे बढ़ता रहता है और पता नहीं कौन से गाने सुनता रहता है। आप लोग गेस कर सकते हो क्या? लेकिन एक मिनट, अल्वारो अब मुसीबत में पड़ने वाला है। अल्वारो जैसे ही आगे बढ़ता रहता है उसका पैर फिसलता है और वो अचानक से नीचे गिरने लगता है। वो रुक नहीं पा रहा था क्योंकि वहाँ पर पूरी रेत थी और वो नीचे घिसता चला जा रहा था। वो जब एक जगह पे रुकता है तब वो देखता है कि वो बुरी तरीके से फंस चुका है। वो नीचे देखता है तो वहाँ पर बहुत बड़ी बड़ी चट्टाने थी जो कि उसके आने का वेट कर रही थी और अगर वो नीचे गिरता तो वो वैसे ही मर जाता। ये सिचुएशन में उसका दिमाग काम नहीं कर रहा था कि आखिर वो आगे क्या करे। वो अपना फोन निकाल कर किसी से कांटेक्ट करने की भी कोशिश करता है, पर वो जरा भी हिलता तो वो नीचे गिर जाता, इसलिए वो हिलना भी बंद कर देता है। अल्वारो के पास अब एक ही रास्ता था कि वो नीचे कूदे, लेकिन उन पत्थरों से थोड़ा दूर कूदे तो ही वो बच सकता है। और वो एकदम राइट मोमेंट देखकर वहाँ से कूद जाता है, लेकिन वो जाकर उस पत्थर पे गिर जाता है जिससे कि उसका पैर टूट जाता है बुरी तरीके से और उसका काफी ज्यादा खून निकलने लगता है। वो तो एकदम अनकॉन्शियस ही हो जाता है। जब अल्वारो को होश आता है और वो खड़ा होता है तो वो अचानक से नीचे गिर जाता है, क्योंकि उसे अभी तक पता नहीं था कि उसका पैर बुरी तरीके से टूट चुका है और उसका काफी ज्यादा खून बह रहा था।
यहाँ पे आप अल्वारो के दर्द का अंदाजा लगा सकते हो कि उसके घाव पर उस समुद्र का खारा पानी लग रहा था तो उसे कितना पेन हो रहा होगा। उसे काफी ज्यादा चोट आई थी, उसका हाथ खून से भर चुका था, उसका एक पैर पूरी तरीके से जख्मी था और वो चल भी नहीं पा रहा था। वो जल्दी अपना फोन निकालता है और किसी से कांटेक्ट करने की कोशिश करता है, लेकिन उसका फोन पानी में भीगने की वजह से खराब हो चुका था। वो मदद के लिए आवाज भी लगाता है, लेकिन वो पूरा एरिया सुनसान था, वहाँ पर कोई नहीं आता जाता। और अब अल्वारो को पता चल गया था कि वो बुरी तरीके से फंस चुका है वहाँ पे, और अगर वो वहाँ से जल्दी नहीं निकला तो ज्यादा खून बहने की वजह से और डिहाइड्रेशन की वजह से वो वहीं मर जाएगा। अल्वारो एक बहुत अच्छा स्विमर था, तो इसलिए वो डिसाइड करता है कि वो एक जगह रुककर मरने का इंतजार नहीं करेगा और पानी में तैरते हुए आगे बढ़ेगा। लेकिन यहाँ पर अल्वारो का एक हाथ और एक पैर पूरी तरीके से जख्मी था और वो उन्हें यूज नहीं कर पा रहा था, तो अल्वारो को तैरने में बहुत ज्यादा तकलीफ हो रही थी और वो तैर भी नहीं पा रहा था। कुछ दूर जाने के बाद उसका काफी ज्यादा खून बह चुका था और उसके पेट में क्रैम्प आने लगे थे, जिसकी वजह से वो तैर नहीं पा रहा था और वो अचानक से नीचे डूबने लगता है। एक टाइम के बाद तो वो ऊपर आने की कोशिश भी करना बंद कर देता है और पानी के अंदर चला जाता है। पानी के अंदर जाते जाते उसे बहुत सारे हेलुसिनेशन आते हैं और आपको पता ही चल गया होगा कि अल्वारो किसके बारे में सोच रहा था। हाँ, वो अपनी एक्स गर्लफ्रेंड लिया के बारे में सोचता रहता है और वो सोचता है कि वो बच गया है और वो लिया के साथ एक बीच पर सोया हुआ होता है। लिया अल्वारो को उस रात के बारे में सब कुछ बताती है कि वो लड़का जिसके साथ लिया थी वो लड़का एक गे है और उसका उसके साथ कुछ रिलेशन नहीं है, वो सिर्फ उसके साथ डांस करने जा रही थी। यहाँ पर लिया अल्वारो से काफी ज्यादा अच्छे से बात कर रही थी और लिया बताती है कि उसको अल्वारो पर काफी ज्यादा क्रश था बहुत पहले से ही और वो उसके साथ फिजिकली इंटीमेट भी होना चाहती थी। यहाँ पर टिपिकल मैन अल्वारो ये सब सुनकर काफी ज्यादा खुश हो जाता है क्योंकि जब से लिया उसके लाइफ में आई थी उसने उसे किस भी नहीं किया था और ये सब बातें करते करते पहली बार लिया अल्वारो को किस करती है और अल्वारो काफी ज्यादा खुश होता है क्योंकि वो यही चाहता था। भले से ही लिया अल्वारो को उसके सोच में किस कर रही हो, पर अल्वारो को एक टाइम के लिए बहुत ज्यादा मजा आ जाता है। और यहाँ पर जब वो अपनी आंखें खोलता है तब उसे अचानक पता नहीं कहाँ से स्ट्रेंथ मिल जाती है और वो एक हाथ से ऊपर आने लगता है। यहाँ पे वो ऊपर आकर एक किनारे के पास आता है और पहले तो पानी से बाहर निकलता है क्योंकि पानी में उसका घाव काफी ज्यादा बढ़ गया था और उसे काफी ज्यादा पेन हो रहा था। वो एक पत्थर के सहारे रहता है और वो एकदम अनकॉन्शियस हो जाता है। अल्वारो वापस पानी में जाने की कोशिश करता है, लेकिन तभी समुद्र की लहरें उसे वापस किनारे पर ढकेलती रहती हैं और उसका बैकपैक जाकर एक पत्थर में फंस जाता है और वो वहाँ पर लटक जाता है। यहाँ पर एक सीगल तो उसके हाथ के कटे हुए मांस के मजे ले रहा था और काफी अच्छे से खा रहा था। सोचो कितना पेन होता रहेगा अल्वारो को इसमें। वहाँ से एक हेलीकॉप्टर भी जा रहा था, लेकिन वो अल्वारो को देख नहीं पाया, इसलिए वो दूर चला जाता है। अल्वारो कैसे भी उस पत्थर से छूटता है और वापस किनारे पर आ जाता है। यहाँ पर ना उसके पास खाने के लिए कुछ था और ना पीने के लिए पानी था। अल्वारो की हेल्प करने वहाँ पर कोई भी नहीं था। उसे काफी ज्यादा प्यास लगने लगी थी और वो अपना यूरिन फिल्टर करके पीने का ट्राई करता है, लेकिन तभी वो देखता है कि उसके यूरिन का कलर एकदम रेड है और उसमें ब्लड काफी ज्यादा मिल चुका है। ये जरूर इंटरनल ब्लीडिंग की वजह से हो सकता है और अल्वारो ये यूरिन नहीं पी सकता था क्योंकि वो उसे और बीमार कर सकता था।
अब यहाँ पर रात होने लगी थी और वहाँ पर ठंड काफी ज्यादा बढ़ते जा रही थी। अल्वारो ठंड से बचने के लिए एक खड्डा खोदता है और उसके अंदर छुप जाता है ताकि उसे थोड़ी गर्मी मिल सके, लेकिन उसे काफी ज्यादा ठंडी लग रही थी। यहाँ पर तभी बादल गरजते रहते हैं और अल्वारो को लगता है कि अब बारिश होगी और वो आराम से पानी पी सकता है, लेकिन शायद भगवान को भी मंजूर नहीं था कि अल्वारो को पानी दिया जाए और बारिश नहीं होती और अल्वारो प्यासा ही रहता है। उसे जल्द ही कुछ करना होगा, नहीं तो वो डिहाइड्रेशन की वजह से मर जाएगा। वो पूरी रात सो नहीं पाता और अब उसे लिया की याद नहीं आ रही थी, उसे अपने माँ बाप की याद आ रही थी। अगले दिन जब सुबह होती है तब वही सीगल वापस आता है अपनी भूख मिटाने के लिए, लेकिन अल्वारो ने अपना एक हथियार बना लिया था उस सीगल से बचने के लिए और वो उसे दिखाकर वहाँ से भगा देता है। यहाँ पर अल्वारो देखता है कि उसका मोबाइल बज रहा है और वो अपने मोबाइल को ढूंढने लगता है। उसका मोबाइल रेत के अंदर चले गया था और जब वो उसे निकालता है तब वो देखता है कि उसके माँ बाप ने उसे वीडियो कॉल किया है और उसे लग रहा था कि शायद वो बच जाएगा। वो अपने माँ बाप से मदद मांगता है कि वो उसे बचा ले, लेकिन उसके माँ बाप दूसरा ही कुछ चीज बोलते रहते हैं और अल्वारो को डांटते रहते हैं कि वो नालायक है और उसका कुछ नहीं हो सकता। तब अल्वारो को पता चलता है कि ये भी एक हेलुसिनेशन है और ये उसके माइंड में चल रहा है। वो अपने फोन को फेंक देता है और आगे बढ़ने लगता है क्योंकि उसके पास दूसरा कोई ऑप्शन नहीं था। यहाँ पे अल्वारो को एक बोट दिखाई देती है, लेकिन अब उसमें इतनी हिम्मत भी नहीं थी कि वो उन्हें चिल्लाकर बता सके। उसका दिमाग बुरी तरीके से चकराने लगा था क्योंकि अल्वारो का इतने देर से काफी ज्यादा खून बह चुका था और उसने पानी की एक बूंद तक नहीं पी थी। हम लिटरली इमेजिन कर सकते हैं कि अगर हम इस सिचुएशन में रहेंगे तो क्या करेंगे। वो कैसे भी तैरता रहता है आगे और वापस कुछ दूर जाने के बाद वो पानी के अंदर डूबने लगता है। वो तो अपना मरना एक्सेप्ट भी कर लेता है और पानी के अंदर डूबने लगता है। तभी पानी के ऊपर एक बोट रुकती है और पानी के अंदर एक आदमी कूदता है और थैंक गॉड वो अल्वारो को बचा लेता है। अल्वारो को रेस्क्यू कर लिया जाता है और अल्वारो तो बिल्कुल होश में ही नहीं था। उसे तो अभी भी लग रहा था कि ये एक हेलुसिनेशन है और ये सिर्फ उसके दिमाग में चल रहा है, इसलिए वो ज्यादा ध्यान भी नहीं देता और अनकॉन्शियस ही रहता है। यहाँ पर अल्वारो सच में रेस्क्यू कर लिया गया था और उसे हॉस्पिटल में लेके जाया गया होता है। यहाँ पर जिसने उसे बचाया था वो उसके घर वालों के बारे में पूछता है। इस मोमेंट पे अल्वारो को पता चलता है कि उसकी गर्लफ्रेंड लिया अब मूव ऑन हो चुकी है और वो उसके लाइफ में अब कभी भी नहीं आएगी, लेकिन कुछ लोग हैं उसके लाइफ में जो उसके साथ हमेशा रहेंगे, जैसे कि उसके माँ बाप। और उसने अपने माँ बाप को कभी खुश नहीं रखा और जो मन चाहा वो किया पूरी लाइफ। तो अब अल्वारो डिसाइड करता है कि वो एक अच्छा बच्चा बनेगा और अपने माँ बाप का ख्याल रखेगा और स्टोरी यहीं खत्म हो जाती है। सो व्यूअर्स, अगर आपको ये स्टोरी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दो और कमेंट करके बताओ कि आप कभी ये सिचुएशन में फंस जाओगे तो क्या करोगे। तो मिलते हैं इसी तरीके के मजेदार स्टोरीज में। सी या।